दोस्तों नमस्कार, मैं अमरिंदर पटेल बात करते हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति में दो बहुत भयंकर जिस तरह से उलटफेर और जिस कंट्रोवर्सी हुई है उसके ऊपर आपको बताना चाहूँगा। एक तरफ Akhilesh Yadav कहीं मंदिर में या किसी यज्ञ में या कुछ ऐसे मतलब जा रहे थे, मैं अभी वीडियो बनाने से पहले देख रहा था, उनको काला झंडा दिखाया गया और Akhilesh Yadav ने बोल दिया शूद्र, मैं शूद्र हूँ इसलिए जो है कि बीजेपी जल जलती है और बीजेपी सवर्ण की पार्टी है। ये सिद्ध हो गया। ये सिद्ध करने की कोशिश Akhilesh Yadav और Chandrashekhar Azad और साथ में स्वामी प्रसाद मौर्य और Pallavi Patel, तमाम ऐसे ओबीसी और पिछड़े समाज के जो लीडर हैं, अंबेडकर विचारधारा के हैं और साथ में लोहियावादी हैं, और लगे हैं कि किसी तरह से मतलब जो ये पिच जो तैयार करने की कोशिश। मैं आपको बता रहा था सबसे पहले कि मीडिया में जो तथाकथित जातिवादी पत्रकार हैं लगातार हल्ला कर रहे थे कि स्वामी प्रसाद मौर्य को तलब कर लिए हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य को अब सज़ा मिलेगी, कार्रवाई हो सकती है, तलब कर लिए Akhilesh Yadav. लेकिन तलब नहीं किए थे, स्वामी प्रसाद मौर्य को बुला के अब के एक हफ्ते से इस राजनीति जो जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य ने गरमाया था, अब उस गर्माहट के, के अलावा और क्या उसमें तड़का लगाया जाए उसके लिए बुलाए थे Akhilesh Yadav. मैं तो बोल रहा था लगातार Akhilesh Yadav स्वामी प्रसाद मौर्य को बुलाते हैं और सारी चीज़ों पे बात करते हैं। नेक्स्ट जो अगली रणनीति क्या होगी, तो Akhilesh Yadav ने कुछ नहीं स्वामी प्रसाद मौर्य को बोला, बस थोड़ा सा इत्मीनान से समझाया बुझाया, सारी चीज़ें अंदर की है, बता दिए कि जातिगत जनगणना और आरक्षण का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा है जिसमें पिछड़े दलित। Akhilesh Yadav को जब मंदिर जा रहे थे कहीं तो उनको काला झंडा बीजेपी के कुछ ब्राह्मण समाज के लोगों ने दिखाया था, ये चीज़ें Akhilesh Yadav बोल रहे थे और खैर ब्राह्मण समाज के ही लोग दिखाए दिखा सकते हैं क्योंकि ब्राह्मण समाज के खिलाफ ही मोर्चा खुला हुआ है, सारा पिछड़ा समाज एक तरफ हो रहा है, ब्राह्मण समाज एक तरफ हो रहा है। <clears throat> तो ये चीज़ें मैदान में दिख रही है। तो बीजेपी का जो एजेंडा था उसको खारिज, हिंदुत्व की जो एक पराकाष्ठा लेकर लड़ना चाह रही थी 2024 में, उसको डिनाई कर दिया Akhilesh Yadav ने और Akhilesh Yadav उतर गए उस पिच पर। Akhilesh Yadav बाहर पढ़ाई लंदन वगैरह में, ऑस्ट्रेलिया में कहाँ किए थे, इसलिए उनको ये सब जातिवाद वाली चीज़ में कभी जो कि उलझे नहीं थे। लेकिन जब Akhilesh Yadav लगातार हारने के बाद, अच्छा काम करने के बाद भी, ऐसा नहीं कि Akhilesh Yadav ने मुख्यमंत्री रहते हुए काम नहीं किया, बहुत काम किया है, बीजेपी वाले भी बोलते हैं, मैं मेरे बोलने का क्या मतलब, बीजेपी खुद लोग बोलते हैं। तो Akhilesh Yadav समझ गए कि राजनीति तो <coughs> राजनीति तो काम करने की नहीं, राजनीति तो हवा बनाने की। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी लगातार 2014, 19 तमाम ऐसे चुनाव जो 17, 22 में हिंदुत्व का कार्ड लेकर खेलती रही। स्वामी प्रसाद मौर्य, रामअचल राजभर, इंद्रजीत सरोज, Pallavi Patel, नरेश उत्तम पटेल, तमाम ऐसे जो Nitish Kumar से मिलते हैं, Chandrashekhar Azad बार बार Akhilesh Yadav के पास आते हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य जब करीबी बढ़ाते हैं तो सारा समीक्षा करते कि आखिर वो कारण क्या है हारने का। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं स्वामी प्रसाद Akhilesh Yadav को, ये जो नेता मैं बता रहा हूँ कि जो कि Chandrashekhar Azad, स्वामी प्रसाद मौर्य, Jayant Chaudhari, तमाम ऐसे जो करीबी हैं जो उनको स, मतलब सलाह दिए कि अब इस पिच के अलावा मंडल बनाम कमंडल की जो पिच है वो सबसे उत्तम रहेगी।
अगर बीजेपी को इस मैदान से पटकनी देनी है तो। तो स्वामी प्रसाद मौर्य अ, Akhilesh Yadav से मिल के आते हैं और बोल देते हैं स्वामी प्रसाद मौर्य कि जो मैंने बोला था वो सब उसका जवाब Akhilesh Yadav राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे पार्टी के हैं वो देंगे सदन में। लेकिन अब जो होने वाला अगली राजनीति जा, राजनीति जातिगत जनगणना और आरक्षण का मुद्दा लेकर Akhilesh Yadav ने बोल दिया मैदान में उतरो, पिछड़ो और दलितों की आवाज़ उठेगी और आंदोलन होगा। इस तरह के शब्द जो है कि स्वामी प्रसाद मौर्य उठाते हुए नजर आए। तो मैं आपको लगातार यही बोल रहा था, मैं पाँच महीने से चार महीने से Akhilesh Yadav का जो ट्विटर हैंडल है, Akhilesh Yadav की बॉडी लैंग्वेज, Akhilesh Yadav का एक एक ट्वीट देख रहा था, Akhilesh Yadav का जो बयान थे मीडिया में कभी कभी आते थे, तो तभी मेरे दिमाग में चीज़ें आ गई थी। Akhilesh Yadav को समझ में आ गया कि सवर्ण समाज, राजपूत, कायस्थ और जो ब्राह्मण समाज है, छियानवे सत्तानवे परसेंट जो है वोट अगर बीजेपी को कर रहा है तो Akhilesh Yadav के साथ नहीं आएगा, कितना भी वो फरसा उठा ले। तो Akhilesh Yadav को समझ में आ गया कि Akhilesh Yadav ने खुद कहा कि मैं शूद्र हूँ, मेरा जो कि कार्यालय गंगा जल से धुलवाया गया था 2017 में शूद्र समझ के। तो ये जो राजनीति है एक जो कि सामाजिक न्याय वाली राजनीति, अब Akhilesh Yadav आ गए जिसपे बहुत सारे नेता हैं, कांसी राम है, राम जो कि लोहिया से लेकर कांसी राम, तमाम ऐसे नेता जो सामाजिक न्याय, आरक्षण और पिछड़े दलित की राजनीति करते करते और इस काफ़ी बीजेपी को कई बार मतलब इस भारतीय जनता पार्टी को मुलायम सिंह यादव, का, कांसी राम ने ऐसे बहुत बार किया था कि माहौल होते हुए भी मंडल बनाम कमंडल बना के और बीजेपी को उड़ा दिया था बुरी तरह से, एकदम घुटने पर टेक दिया था। तो ये राजनीति की एक पटकथा थी और राजनीति अब चेंज होती हुई 2024 में आ रही है और जो भी चीज़ें हैं आगे जैसे जैसे आएगी मैं आपको लेकर आता रहूँगा। और लेकिन एक चीज़ एक कन्फर्म है कि समाजवादी पार्टी अब पूरी तरह से बीजेपी को घेर चुकी है, ऐसा घेर चुकी है कि अब उसके पास बीजेपी बीजेपी के पास कोई कार्ड नहीं बचा है। अगर इस तरह से चलती रही तो समाजवादी पार्टी बहुत मजबूती के साथ खड़ी होती दिखाई दे। सारा पिछड़ा समाज और दलित भी टूट के मतलब सपा के साथ आ रहा। और मुझे कहीं ना कहीं ये भी मैं अपने जो आकलन से समझ सकता हूँ कि हो सकता है कि समाजवादी पार्टी और बीएसपी का आने वाले समय में गठबंधन भी हो सकता है। जिस तरह से Akhilesh Yadav लगातार जो कि ललकार रहे हैं बीजेपी को, सामाजिक न्याय के मुद्दे पर आरक्षण, जातिगत जनगणना की मांग कर रहे हैं, तो अब Akhilesh Yadav बीजेपी को बिल्कुल खत्म करने के रास्ते पे आ गए हैं, तो गठबंधन कर सकते हैं बीएसपी से, ऐसा भी मैं बता सकता हूँ। और धीरे धीरे बने रहिए चैनल पे, अपडेट देता रहूँगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो। नमस्कार।